आपका mutual fund account हो जाएगा फ्रीज और आप कोई भी ट्रांजैक्शंस नहीं कर पाएँगे अगर अगर आपने 31 मार्च 2023 से पहले nominee डिटेल्स को अपडेट नहीं किया तब। बड़ी ही आसानी से कैसे करेंगे आप यह अपडेट्स जानेंगे इस वीडियो में। हो सकता है आप में से बहुतों ने नॉमिनेशन डिटेल को अपडेट कर दिया हो, पर कई लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें यह पता नहीं है कि nominee की डिटेल्स को अपडेट कैसे करना है। तो यहाँ इस वीडियो में हम दो तरीकों की बात करेंगे और जिसमें से दूसरा तरीका तो इतना आसान है कि मिनटों में ही आपके सभी nominee डिटेल्स एक ही प्लेटफॉर्म से अपडेट हो जाएँगे। तो सबसे पहले आपके सामने यह सेबी का सर्कुलर है और आप इसमें जो पॉइंट्स हाईलाइट किए हुए हैं उन पर ही ध्यान दें। सबसे पहले तो यह है कि जो भी नए इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने 1 अगस्त 2022 के बाद से mutual fund में इन्वेस्ट किया है तो उनके पास में यह चॉइस थी कि या तो वह नॉमिनेशन भरें या फिर नॉमिनेशन से ऑप्ट आउट कर दें, मतलब किसी को भी nominee ना बनाएँ। पर जिन्होंने काफी पहले से mutual fund में इन्वेस्ट किया हुआ है उनके लिए क्या होगा? तो उनके लिए यह नियम है कि या तो वह लोग नया nominee डालें या फिर इसे ऑप्ट आउट कर जाएँ, पर 31 मार्च 2023 से पहले। तो मेरे ख्याल से अभी तक तो आप यह नियम और आपको क्या करना है वह तो समझ ही चुके होंगे और इसके बारे में मैंने यहाँ पर वही चीज बताई है। पर अगर आपने nominee की डिटेल्स को 31 मार्च 2023 से पहले अपडेट नहीं किया तो फिर आपका mutual fund account freeze हो जाएगा। उसके बाद आप उसमें से कोई भी ट्रांजैक्शन हो, यानी खरीदना, बेचना या एसआईपी, कुछ भी कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं। अब अगर आप यह सोच रहे हैं कि आपके पास में तो काफी सारे mutual fund investment है, तो फिर क्या आपको सभी की वेबसाइट पर जाकर के नॉमिनेशन डिटेल्स को अपडेट करना होगा या फिर आपको mutual fund हाउसेस के चक्कर काटने पड़ेंगे या फिर किसी एजेंट को पकड़ना होगा? तो इन सब का जवाब है नहीं और बिल्कुल नहीं, क्योंकि जैसा आप सोच रहे हैं कि यह बहुत कठिन काम है तो मैं आपको बताता चलूं कि यह इतना सरल है जिसके बारे में आपने कभी भी नहीं सोचा होगा और यहाँ पर आपको कुछ ही माउस क्लिक से आपका काम बन जाएगा। तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि मैं आपको यहाँ पर दो तरीकों के बारे में बताऊँगा और उनमें से दूसरा तरीका बहुत ही बेहतरीन है क्योंकि एक ही प्लेटफॉर्म पर आप सब कुछ कर सकते हैं। तो बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिल रही है तो आप इसे लाइक जरूर करें और हाँ, ऐसे ही निवेश संबंधित वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। mutual fund के nominations को आसानी से अपडेट करने के लिए आपको दो वेबसाइट पर जाना होगा, जिसमें पहला है के फिनटेक और दूसरा है CAMS, और इन सब वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अब आप पूछ सकते हैं कि मैंने यहाँ पर दो अलग-अलग वेबसाइट का नाम क्यों दिया है। देखिए, ऐसा इसलिए है क्योंकि के फिनटेक और CAMS अलग-अलग mutual fund के रजिस्ट्रार्स हैं और हो सकता है कि आपके पास में जो mutual fund हो वह या तो के फिनटेक या फिर CAMS के साथ जुड़ा हुआ हो, इसलिए आपको इन दोनों वेबसाइट में अलग-अलग जाकर के चेक करना होगा। तो जैसे ही आप इन वेबसाइट्स को खोलेंगे उसके बाद आपको पैन की डिटेल डालनी होगी और साथ ही साथ अपनी मोबाइल या फिर ईमेल की डिटेल्स को चेक करने के बाद में ओटीपी जनरेट करना होगा। यहाँ पर आप इन स्क्रीनशॉट्स को देख सकते हैं जिसमें बाएँ वाला के फिनटेक का है और दाहिने वाला CAMS का है। अब आप अपना ईमेल या फिर एसएमएस चेक करें और जो ओटीपी आया है उसको यहाँ पर डालें, फिर नेक्स्ट पर क्लिक करें। के फिनटेक की वेबसाइट में आपको ओटीपी वैलिडेट करने से पहले अपना पोर्टफोलियो डिटेल सेलेक्ट करना होगा, पर CAMS में पोर्टफोलियो का सिलेक्शन ओटीपी डालने के बाद आता है और आप इसे यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर CAMS की बात करेंगे और जैसे ही मैंने पोर्टफोलियो को सिलेक्ट किया उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें मेरे पूरे पोर्टफोलियो की डिटेल्स आ गई और यहाँ पर दिख ही रहा है कि इसमें जितना भी पोर्टफोलियो CAMS के साथ रजिस्टर्ड है उसमें nominee की डिटेल अपडेटेड है, जिसे आप यहाँ पर इस स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। यहाँ पर मान लें कि अगर CAMS की वेबसाइट पर नॉमिनेशन डिटेल अपडेटेड नहीं है तो आप यहाँ पर रजिस्टर nominee पर क्लिक कर सकते हैं और नए nominee की डिटेल भर सकते हैं। आप चाहे तो नॉमिनेशन को ऑप्ट आउट पर भी क्लिक करके किसी को भी नॉमिनेट करने से बच सकते हैं। अब बात करेंगे के फिनटेक की, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक्सिस mutual fund के इस पोर्टफोलियो में मेरा nominee इंटेंट ऑप्ट आउट का है, जिसे मुझे ऑप्ट इन करना है। तो फिर मैं यहाँ ऑप्ट इन पर क्लिक करूंगा। अब जैसे ही मैंने ऑप्ट इन पर क्लिक किया तो उसके बाद ये पूछेगा कि आपको कितने nominee डालने हैं। मैंने यहाँ पर एक nominee की डिटेल डाली और उसके बाद में आपको nominee का पता, कितना परसेंटेज एलोकेशन करना है, यानी कितना हिस्सा nominee के लिए रखना है परसेंटेज में, nominee का पैन डालना जरूरी नहीं है और आपका उस nominee के साथ में क्या रिश्ता है और nominee की डेट ऑफ बर्थ कितनी है, यह सब डिटेल डालने के बाद में आपको डेटा सेव करना है। उसके बाद में आपको डेटा को सबमिट करना है और फिर ओटीपी वेरीफाई करने के बाद में फाइनल सबमिट करना है। इस तरह से आप बड़े ही आराम से बिना कोई रजिस्ट्रेशन किए nominee की डिटेल्स अपडेट कर सकते हैं और वह भी कुछ ही मिनटों में। पर जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि एक दूसरा तरीका भी है जो पहले वाले से काफी आसान है और एक ही प्लेटफॉर्म के नीचे आपको सभी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो अब हम बात करने वाले हैं उसी तरीके के बारे में और जानने वाले हैं एक बहुत ही शानदार प्लेटफॉर्म के बारे में जिसका नाम है एमएफ सेंट्रल। जी हाँ दोस्तों, एमएफ सेंट्रल एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है mutual fund investment और उससे जुड़ी हुई सभी डिटेल्स जानने के लिए, और इसे के फिनटेक और CAMS ने मिल करके बनाया है। पर आपको इसे यूज करने से पहले इसमें रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आप यहाँ साइन अप पर क्लिक करें, फिर पैन और मोबाइल या फिर ईमेल डिटेल्स डालने के बाद में क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करें। उसके बाद में आपको ओटीपी वेरीफाई करना होगा और कुछ पर्सनल क्वेश्चंस के आंसर्स डालने होंगे वेरिफिकेशन के लिए, और फिर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अब जैसे ही आप एमएफ सेंट्रल में लॉगिन करेंगे तो आपको डैशबोर्ड कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें आपको सबमिट सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको अपडेट nominee डिटेल्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप nominee डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तुरंत ही आपके सारे mutual fund पोर्टफोलियो, वह चाहे CAMS के साथ रजिस्टर्ड हो या फिर के फिनटेक के साथ में, उनकी पूरी डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी। आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। अब जिसमें नॉमिनेशन डिटेल अपडेटेड नहीं है उसके आगे नो लिखा रहेगा जिसे आपको अपडेट करना है, और अगर वह अपडेटेड है तो उसके आगे यस लिख कर आएगा, जिसके बारे में आप व्यू के ऊपर क्लिक करके और भी ज्यादा डिटेल देख सकते हैं। अब जैसे ही आप नॉमिनेशन डिटेल अपडेट करने के लिए क्लिक करेंगे तो आपके पास में यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा ऑप्ट आउट करने का। आप चाहे तो उसे भी क्लिक करके सबमिट कर सकते हैं। ध्यान दें, यह ऑप्शन आपको जब चुनना है जब आप किसी को भी अपना nominee नहीं बनाना चाहते हैं। अगर आपको नया नॉमिनेशन डालना है तो फिर आप add डिटेल्स पर क्लिक करें और यहाँ पर रिलेशन भरें, नाम डालें, डेट ऑफ बर्थ डालें, परसेंटेज शेयर डालें, जेंडर डालें और उसके बाद में सेव करें। और यहाँ पर बाकी सभी डिटेल्स को भरना जरूरी नहीं है। इसके बाद जैसे ही आप डिटेल को चेक करके सबमिट करेंगे तो आपको ओटीपी डालना होगा और उसे वेरीफाई करना होगा। और जैसे ही आप ओटीपी वेरीफाई करेंगे उसके बाद में आपका ट्रांजैक्शन सक्सेस हो जाएगा और आपको एक रेफरेंस नंबर भी जनरेट कर दिया जाएगा जिसे आप फ्यूचर के लिए नोट कर सकते हैं। तो दोस्तों, यही थे वह दो तरीके जिनकी मदद से आप बड़ी ही आसानी से अपने mutual fund में nominee की डिटेल को अपडेट कर सकते हैं। पर इन दो तरीकों में से मुझे mutual fund सेंट्रल वाला तरीका काफी आसान लगा डिटेल अपडेट करने के लिए, मगर हाँ, उसे आपको यूज करने से पहले उसमें रजिस्ट्रेशन कराना होगा। देखिए, वैसे nominee का चुनाव तो आपकी मर्जी के ऊपर है, पर मेरे हिसाब से nominee का चुनाव करना ही बेहतर है और उसे आपको ऑप्ट आउट नहीं करना चाहिए। और ध्यान दें कि अपने सारे mutual fund पोर्टफोलियो में 31 मार्च 2023 से पहले nominee का डिटेल अपडेट करना ना भूलें। अगर आप जानना चाहते हैं कि ऐसे कौन से mutual fund हैं जिनमें आपको अभी निवेश करना चाहिए तो उसके लिए देखें यह वीडियो।